यह सारी स्कीमें अंतिम 6 महिने में क्यूं चलाई ये। मैं विनम्रता के साथ असो गेलोत जी को पूछना चाहता हूँ 5 साल तक क्यूं नहीं चलाई वे जब आपको बंणक लग गई कि आप जाने वाले हो सारी स्कीमें याद चालू कर दी इन्हों ने सोच समझ कर अंतिम समय पर स्कीमें चालू की है राजस्तान की जनता इसको अच्छे से जानती है सर अशोक गहलोत यह कहते हैं कि भाजपा कभी भी विकास पे बात नहीं करती और भाजपा विकास के अलवा बागी सब चीज़ों पे बात करती है मैं उनको पूछ रहा हूँ कि विकास के लिए उनकी जब केंदर में सरकार्ती कितना रुपिया दिया गया नहीं कहते हो जवाब ही नहीं देते हैं सर सर सासर सर दिखे ये इनका ब्रष्टाचार को सिल्ड करने का एक जवाब है इस देश में कौट है या नहीं है अगर गहर कानूनी तरीके से हुआ है तो तुरंट कौट में चला जाना चाहिए सर कल मोदी का रोड़ सो था उसके बाद एक रियक्षन आया आधर्ष्ट अगर विदान सभा से वहां उम्ड़ दराज चुनाव लड़ने थे उन्होंने कॉंग्रेस को समर्थन दे लिया चोड़ो ऐसे विदान सभाव से क्या सवाल रोज चोड़ो वही ऐसे सवाल नहीं होते हैं यह कांग्रेस हो गई बात अपने पुछली है ना क्या माइनोरिटी देखे दर्म के आधार पर आरक्षन गेर समविधानिक है वो हो ही नहीं सकता और अगर कोई करने का प्रयास करता है भारती जनता पार्टी इसका कड़ा विरोध करेगी और गेहलोध साबको तो करना ही नहीं है क्योंकि वो जीतकर ही नहीं आ रहे हैं कांग्रेस सहकार और राहूल गांदी लगाता अच्छे मैंने से जातिकत जन्गरना की बात करें बीचेपी का क्या क्या नहीं देखें कांग्रेस पार्टी हमेशा से पिछड़ा वर्ग विरोधी पार्टी रहे हैं मैं राहूल गांदी की जी को तिनी सवाल पूछना चाहता हूं मंडल कमिशन की रिपोर्ट को किस ने दबा कर रखा था मंडल कमिशन की रिपोर्ट जब लागू हो रही थी कीस पार्टी ने विरोध किया था विपक्स के नेता राजिव गांदी थे उनहीं ने विरोध किया था और आज तक 70 साल में कॉंग्रेस ने पिछड़ा वर्ग आयोग को समविधानिक मानेता नहीं दी जो नरेंद्र मोधी जी के प्रधानमंटरी बनने के बाद दे गई है राहूल गांदी जी को कुछ NGO एका दो चीजे पकड़ा देते हैं तो नया कागज नहीं आता है तब तक वो ही बोलते रहते हैं अब डॉक्टर बनने का सपना करें साकार नाशनल मेडिकल कॉलेज बीरगंज नेपाल से नाशनल मेडिकल कॉलेज बीरगंज नेपाल अक्रेडिटेड पाणी के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूदे